प्रीवियस ईयर 2019 का क्वेश्चन है बोर्ड का, और कोई ज्यादा मुश्किल नहीं है, बिल्कुल नॉर्मल से सिमिलैरिटी करनी है। एसीबी एक राइट ट्रायंगल है, मतलब ये एंगल 90 डिग्री दिया हुआ है एक तो एसीबी, और सी डी ए बी के परपेंडिकुलर है। प्रूव करना है ये जो सी डी है ना, सी वर्टेक्स से जो परपेंडिकुलर लगाया इसका स्क्वायर, और जिस साइड पे लगा है, किस साइड पे लगा है ए बी, तो उसके पार्ट्स क्या बने ए बी के, ए डी और बी डी, उसके प्रोडक्ट के इक्वल होगा। तो जिन मैं दो ट्रायंगल में टिक लगा रहा हूं इनको सिमिलर प्रूव करना है। तो देखिए प्रूफ, मुझे बताओ बेटा, angle one plus angle two 90 degree हो गया ना, क्योंकि एंगल ए सी बी अगर 90 है और अगर ए सी बी के मैंने दो पार्ट्स दिखा दिए ऐसे, तो angle one plus two 90 degree हुआ, हाँ या ना बोलो? ठीक।
Yes sir.
अब ये एक राइट ट्रायंगल है, ये ब्लू वाली, ये ये वाली दिखी सी डी ए। इस सी डी ए ट्रायंगल में एक एंगल तो 90 है ही, तो बचे हुए दो एंगल, ये वन है तो इसको थ्री कह दूं मैं, angle one plus angle three plus C D A या A D C is 90 degree, is 180 degree. अब ए डी सी तो परपेंडिकुलर की वजह से 90 है ही, तो एंगल वन प्लस थ्री भी 90 हो गया, 90 उधर जाके माइनस हो गया। Point number two, from one and two, यहाँ पे लिखो from one and two. One and two से क्या पता लगा कि सर वन प्लस टू भी 90 है और वन प्लस थ्री भी 90 है, तो दोनों को इक्वेट कर दिया, तो कौन सा एंगल कट हो गया, वन और वन, तो two is equal to three पता लग गया। अगर टू किसके इक्वल आ गया बेटा, थ्री के। ध्यान से देखो, इस ट्रायंगल का एंगल टू, ये ग्रीन में मार्क कर देता हूं अब मैं यहां तक, मीन्स डीसीबी, और इस ट्रायंगल का एंगल थ्री आपस में इक्वल हो गए, तो ये दोनों ट्रायंगल सिमिलर क्यों हुई? अब देखो, अगर मैं लिखता हूं ए डी सी, तो उधर से लिखा C D B, triangle A D C and C D B काय को सिमिलर है बताओ? अभी अभी तो कह रहे हो ए डी सी का एंगल थ्री यानी कि एंगल ए, और सी डी बी का angle C means angle two, proved above. अभी तो इक्वल प्रूव किया, ये देखो ये रहा प्रूव्ड अबव। और ए डी सी का एंगल ए डी सी 90 है, और सी डी बी का एंगल सी डी बी 90 है, 90 डिग्री ईच, ये बात तो गिवन है। तो ट्रायंगल एडीसी और सी डी बी सिमिलर हो गई, triangle ADC is similar to triangle CDB, कौन से लॉजिक से? बाय ए ए। अब सिमिलर हो गई तो कॉरस्पॉन्डिंग साइड्स का रेशियो क्या होता है बच्चों? सेम होता है। मैं ऊपर लिख दूं ये रेशियो, यहाँ पे लिख रहा हूं। अब ये कौन सी सिमिलर हुई है ये भी लिख लो, ए डी सी सिमिलर हो गई ट्रायंगल सी डी बी के, किस लॉजिक से हुई मैं वहां लिख चुका हूं, बाय डबल ए। अब क्वेश्चन के अंदर किसी तरह से सी डी स्क्वायर लाना है, तो मतलब सी डी रेशियो में दो बार यूज करना है, तो इधर से सी डी लिया, लास्ट के दो पॉइंट से बना, तो उधर से बी डी लेना पड़ेगा, और इधर से ए डी लिया फर्स्ट दो पॉइंट से, तो उधर से क्या लेना पड़ेगा बच्चों? C D, cross multiply, C D square is equal to A D into B D. तो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है, नॉर्मल सिमिलैरिटी का यूज है। तो इसको एमसीक्यू की टर्म में पूछा जाए तो कैसा पूछा जाएगा ये क्वेश्चन, देख लो। हमें पता लग गया यार, अगर एक राइट ट्रायंगल है उसके राइट एंगल वाले वर्टेक्स से एक परपेंडिकुलर खींचा जाता है, तो उस परपेंडिकुलर का स्क्वायर और जहां पे वो परपेंडिकुलर गिराया गया उसके दो पार्ट्स बनेंगे उस साइड के, उन दोनों पार्ट्स के प्रोडक्ट के इक्वल होगा। मतलब कल को ये क्वेश्चन आ जाए, मैं थोड़ा चेंज कर रहा हूं भाई, A D four B D nine, four units और नाइन यूनिट्स आ जाए, तो बताओ बच्चों सी डी क्या होगा इस ट्रिक से, डायरेक्ट एमसीक्यू में अगर ये क्वेश्चन आ जाए तो बताओ। हमें पता है सी डी स्क्वायर जो होगा वो फोर और नाइन के प्रोडक्ट के इक्वल होगा, अभी अभी प्रूव किया। और ये कब होगा? जब एक राइट एंगल ट्रायंगल के राइट एंगल वाले वर्टेक्स से एक परपेंडिकुलर लगाया जाता है हाइपोटेन्यूज पे, उस हाइपोटेन्यूज के दो पार्ट्स बनते हैं, तो उस हाइपोटेन्यूज का प्रोडक्ट वो जो परपेंडिकुलर लगाया गया उसके स्क्वायर के इक्वल होगा, यही तो प्रूव किया। तो सी डी क्या आ जाएगा बताओ? Nine into four thirty six का स्क्वायर रूट सिक्स आ जाएगा। तो ठीक है, ये ट्रिक और एमसीक्यू और ये प्रूफ मैंने प्रॉपर कर दिया।